Hello everyone, I am DIKSHA JOSHI, lecturer Government Polytechnic College Pali. आज हम डिस्कस करेंगे 308 सब्जेक्ट का सिक्स्थ यूनिट का सेकंड टॉपिक, जो कि है methods of voltage control. Voltage control होता क्या है पहले हम वो देखेंगे और उसकी नीड हमें क्यों पड़ती है ये चीज़ हम देखेंगे, ठीक है। इसके बाद इसके वेरियस मेथड्स हैं वोल्टेज कंट्रोल के, जो कि इस पूरे यूनिट को कवर करता है। तो हम क्या करेंगे, एक एक बारी बारी करके पूरा पूरा टॉपिक इलेबरेट करके पढ़ेंगे, ठीक है। पहले हम ये देखते हैं कि वोल्टेज कंट्रोल होता क्या है और इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है, ठीक है। ये वोल्टेज कंट्रोल सबसे पहले आप देखिए कि हो कहाँ पर रहा है, पूरे सिस्टम का वोल्टेज कंट्रोल है ये, ठीक है। बोथ यूटिलिटी एंड नीड क्यों है इसकी, both utility and customer equipment designed to operate at certain voltage rating. Actual में क्या होता है, जब भी कोई भी सिस्टम डिज़ाइन होता है तो उसकी वोल्टेज रेटिंग पहले से डिज़ाइन होती है, ठीक है। तो उसके बाहर जा कर के वो काम नहीं कर सकता, तो एक डिज़ाइंड रेटिंग के ऊपर ही वह काम करता है। अगर वह रेटिंग डिस्टर्ब होगी तो उस सिस्टम की, उस सिस्टम के साथ छेड़छाड़ हो जाएगी, वह सिस्टम प्रॉपर अप्रोप्रिएट काम नहीं करेगा, ठीक है। ये हम सभी जानते हैं कि एक कांस्टेंट वोल्टेज पर हमारी कोई भी मशीन काम करती है, ठीक है। वह वोल्टेज अगर डिस्टर्ब हो जाता है, अपने लेवल से ऊपर या नीचे हो जाता है, तो उस सिस्टम में काफ़ी डिस्टर्बेंसेज आ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद सेकेंड पॉइंट हमारा है long term operation outside allowable range could cause them damage. अगर उस रेंज में वह वोल्टेज काम नहीं करे और लॉन्ग टर्म ऑपरेशन उस पर अगर वो काम नहीं करे तो उस पर डैमेज भी हो सकता है, ठीक है। तो दो चीज़ें हो गई हमारी कि वोल्टेज कंट्रोल की ज़रूरत क्यों पड़ती है। फिर एक दूसरी चीज़, एक नया कॉन्सेप्ट आता है principle of decoupling. Principle of decoupling क्या बताता है, हमारा एक्टिव पावर और हमारा रिएक्टिव पावर किन किन चीज़ों पे डिपेंड करता है। एक्टिव पावर का फॉर्मूला हम डिराइव कर चुके हैं पावर एंगल इक्वेशन से। क्या होता है, फॉर एनी ट्रांसमिशन लाइन या for any electrical machinery design क्या होता है, E V by X sine delta, ठीक है। तो पावर हमारा किस पे डिपेंड करता है, मेनली इस लोड एंगल पे डिपेंड करता है, डेल्टा पे डिपेंड करता है, ठीक है। क्यू का फॉर्मूला क्या होता है, रिएक्टिव पावर का फॉर्मूला क्या होता है, V R divided by X into delta V. Q हमारा डिपेंड करता है चेंज इन वोल्टेज पर। तो ये प्रिंसिपल ऑफ डीकपलिंग हो गया कि हमारा पावर डिपेंड करता है डेल्टा एंगल पर और क्यू हमारा डिपेंड करता है चेंज इन वोल्टेज पर, ठीक है। Q is equals to V square by R. तो यदि हमारा वॉर, ये जो वॉर डिमांड्स जो है वो यदि बढ़ जाती है तो उससे क्या होगा, वोल्टेज कम होने लगेगा, और वोल्टेज सैग करने लगेगा। सैग की कंडीशन आती है जिसमें वो हमारा पर यूनिट सही पे मेंटेन नहीं रहता और डिक्रीज़ करने लगता है, ठीक है। तो ये सिचुएशन नहीं आने देनी है, इसलिए उसी रिएक्टिव पावर की डिमांड को हमें मीट करना है और रिएक्टिव पावर हम हमको सप्लाई करना है उसी सिस्टम पे, ताकि वो वोल्टेज लो नहीं जाए और हमारा सिस्टम सही काम करे, ठीक है। तो यदि हैवी लोड की कंडीशन में क्या होता है, positive V A R capacitor bank supply करता है, ठीक है। यही केस हमारे इंडिया में यही केस देखने को मिलता है, ठीक है। फॉर लाइट लोड कंडीशंस नहीं मिलता है, वी ए आर डिमांड नहीं बढ़ती लाइट लोड के कंडीशन में, हैवी लोड के कंडीशन में वी ए आर डिमांड्स बढ़ती है, इस वजह से positive V A R C bank लगाना पड़ता है। अगर फॉर लाइट लोड के केस में क्या होता है, वी ए आर डिमांड बढ़े तो हमें negative V R L bank लगाना पड़ेगा वोल्टेज को मेंटेन रखने के लिए, ठीक है। ये दो चीज़ें हो गई, वोल्टेज कंट्रोल की नीड क्यों थी वो हमने पढ़ा, और डीकपलिंग का प्रिंसिपल हमने पढ़ा कि वोल्टेज के चेंज होने से हमारे रिएक्टिव पावर पर क्या डिफरेंस आएगा और रिएक्टिव पावर हमें क्यों सप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद है METHODS OF VOLTAGE CONTROL, जो पूरे यूनिट में हम एक एक करके सारे मेथड्स पढ़ेंगे। तो वो क्या क्या है एक बार ब्रीफली उनको देख लेते हैं। स्टेटिक सोर्सेज और सिंक्स ऑफ रिएक्टिव पावर, ठीक है। हम जानते हैं सोर्सेज और सिंक्स ऑफ रिएक्टिव पावर क्या है। जैसे सिंक्स हमारे क्या हो गए, सिंक्स ऑफ रिएक्टिव पावर हो गया, इंडक्शन मशीन हमारी सिंक है, रिएक्टिव पावर की खींचती है, ठीक है। Where as source reactive power का क्या है, सिंक्रोनस मोटर्स हैं, ठीक है। सिंक्रोनस मोटर्स हालांकि वो स्टेटिक नहीं है, डायनामिक है, तो ये क्या करते हैं, सिंक्रोनस मोटर क्या करती है, सप्लाई करती है, इंडक्शन मोटर क्या करती है, खींच लेती है रिएक्टिव पावर को, ठीक है। और हो गए हमारे टैप चेंजिंग ट्रांसफार्मर्स हो गए जो कि वोल्टेज को रेगुलेट करते हैं। और क्या हो गए, ये शंट और सीरीज कंपेंसेशन हो गए, कैपेसिटर बैंक हो गया, ठीक है, स्टेटिक और फिक्स्ड सोर्सेज हो गए, स्टेटिक वी ए आर कंपेंसेटर्स हो गए। तो ये कई तरह के मेथड्स हैं जिनको हम एक एक करके आगे पढ़ेंगे। Thank you everyone.